जाहिंद, आज मैं आप लोगों को बिहार में सिक्षा विभाग में मानव बल, मानव बल की जो भेकेंसी निकली हुई है उस पर मैं चर्चा करने वाला हूँ आपको इसके लिए क्या करना परेगा कितना सिलरी मिलेगी कहां संपर्क करना परेगा मैं सभी जनकारी देने वाला हूं आप इसके नोटिफिकेशन जो हैं इसके बारे में अगर आप जनकारी चाहते हैं तो इसके लिए आपको howonlinetest.com गुगल में सर्च कीजिए और आपके सामने यहां जो आप देख रहे हैं या डिस्पले जो हो रहा है यहां पर यहां नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा मानव बल या पतरांग 1305 जो हैं 2013 इस पर आप किलिक कीजिए और इसके बारे में आधिक जनकारी आप हांसिल स्विंग भी कर सकते हैं यहीं पर बिहार स्टेट 2013 के बारे में भी पुरे नोटिफिकेशन है EMRS का नोटिफिकेशन भी है और यहां वेबसाइट आपके लिए ही बनाया गया है और इस पर जो हैं जतने परकार का बिग्यापन है नोटिफिकेशन सभी जो हैं इस पर आपको हमेशा एवलेबल रहेगा आपको इधर उधर कहीं भी भटकने के अवसकता नहीं है आप यहां पर कभी भी कई वर्सों के बाद भी आप यहां पर आ करके उस से समंधित नोटिफिकेशन को देख सकते हैं तो मैं अभी बताने वाला हूं मानवबल के बारे में सबसे पहले मैं क्या करता हूं इस पर मानवबल पर किलिक करता हूं यहां आप देख रहे हैं बिहार सरकार सिक्षा विभाग या प्रेशक जो हैं निदेशक सिक्षा विभाग के जो सुभेओत कुमार चोधरी जी है उनके दुआराया जारी किया गया है स्वेवा में सभी छेत्रिय सिक्षा उपनिदेशक, सभी जेला सिक्षा पदादिकारी, विशय माना बल की उपलवता के संबंध में, यहाँ पर माना बल की उपलवता के संबंध में बाते कही गई हैं, तो यहाँ पर हैं, और यह सुबोध कुमार चोधरी जी के दुआरा जो 305 है इसमें बताया गया है और यह लेटर जो जारी किया गया है सभी RDD और DO के नाम से आप इसमें जो है जितने भी अपने छेतर के RDD है या आपके जिला का जो DO है आप उनसे भी संपर कर स्थापित कर सकते हैं या नहीं जो वेंडर है आपके जिला का उनसे भी आप संपर कर सकते है और अगर आपके नजदी के किसी विद्यालाय में या BRC में अगर सीट एबलेवल है तो डिरेक्ट वहां पर भी आप उस करियाले से भी संपर कर सकते हैं यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है महासए जीला अस्तर पर पर खंड अस्तर पर विद् इनेवलिंग प्लेटफॉर्म देते हुए केंद्रेकृत तरीके से निवीदा निकाल कर इन मानबलों को और सॉर्सिंग के अधार पर लेने हेतु दार और भेंडर दोनों तई कर दिये हैं जीला अस्तर पर परखंड अस्तर पर अथवा बिद्याला अस्तर पर या मानबल लेत सकता है इसकी सुचना कलांतर में भेजी जाएगी किस जिले में कौन सा भेंडर मानबल उपलब्द करेगा इसकी एक इंडेक्टिव सुची सनलगन की जा रही है यहां सुची कलांतर में भेजी जाएगी और यहां पर जो है दखिए यह सुची इंडिकेटिव है यदि आपको लगता है कि समन्दित भेंडर की सेवाई ठीक नहीं है तो आप अपने अस्तर से अन भेंडर से भी बानबल की सेवा ले सकते हैं यह भी ध्यान रखा जाए कि सब को लगभग समान मुल्का करियादेश निर्गत हो ताकि किसी भेंडर को यह करने का मौका न मिले की जीला अस्तर पर उनके साथ पक्षपात्पुन रविया अपनाया गया है उपर्युक्त बेवस्था इसलिए अपनाई जा रही है क्योंकि यह देखा गया है कि चाहे जीला अस्तर चाहे परखंद अस्तर या बिद्दल अस्तर पर काफी रासी परी होने के बावजूद समंदित पदाधिकारी या प्रधना ध्यापक उचित निर्ने नहीं ले रहे थे क्योंकि सरकारी मद में जो पैसा होता है चाहे हुआ विकास कोस हो चात्र कोस हो उसका खर्च करने के लिए बिना विभागी अनुमति का खर्च करना थोड़ा कठीन होता है इसलिए कोई अपना उचित निर्ने नहीं ले पाते थे इसलिए सरकार सोची है कि क्योंना सभी जिलों में एक भेंडर के थुरू जो है बहाली कर दी जाए तो इसलिए बिभागी ने यहां दर्यत तै किया और सभी समनित करियालायों विद्यालायों को एक सुब्धा परदान की गई सभी करियालायों विद्यालायों उपरिक्त भेंडरों के अलावा भी किसी भी भेंडर से उपरिक्त दर पर अध्वा उससे कम दर पर भी उपरिक्त माना बल लेने के लिए सुतंत्र होंगे तो मैं आप इस पर भी थोड़ा चर्चा करूंगा कि यहाँ पर किस पोश्ट के लिए कितनी जो है आपका सलरी मिलने वाली है यहाँ आप देख लीजिए यहाँ जो है प्रोग्रामर के लिए अगर आप भी बीटे किये हुए है या MCA या EQUVALENT है इसके तो आपको इसके लिए 35,000 रुपया जो है देन मिलेगा यहाँ आपको मासिक ब्यतन है 35,000 रुपया अगर आप computer operator है और आपको टैली आता है और हिंदी इंगलिस का tapping speed मिनमम 30 वर्ड पर मिनत है और आपके qualification भी कम है तो आप इस post के लिए apply कर सकते हैं इसके लिए आपको 60,000 रुपया मासिक ब्यतन मिलेगे MTS है multitasking service होता है यह इसमें जो है आपको 10 plus 2 pass होना जरूरी है और अगर DCA है कम से कम और basic computer का knowledge रखते हैं tapping skill है आपके पास तो आप इस post को भी apply कर सकते हैं इसके लिए आपको 14,000 रुपया मासिक ब्यतन मिलेगे अगर आप stenographer है graduate और आपका stenography जो speed है 100 word per minute है या उसे एभव है और tapping speed जो है कम से कम 45 word per minute है तो आप जो है इस post के लिए apply कर सकते हैं और आपको यहाँ पर 20,000 रुपया मासिक ब्यतन मिलेगे security guard के लिए skilled category जो है या minimum जो है आपको 8,000 रुपया मासिक ब्यतन या उसे अधिक मिल सकती है वह सिक्षा बिभार या उस समंधित जिला के उपर निर्भर है या अगर उसे कम में भी काम करना चाहते हैं कोई व्यक्ति अगर मन लगता है कोई 5,000 में अगर गच लगता है कि नहीं माही रहूंगा या काम कर दूँगा तो जो मिनमम सलरी लेना चाहेंगे उनकी परत्मिक्ता उनको प्रियोटी दी जाएगे और वो वहाँ पर उनकी जो है सेलेक्शन सबसे पहले जो हैं होगा अब मैं चर्चा करने वाला हूँ समंदित भेंडर यहाँ पर जीला वाइज है सभी जीला का लिष्ट दिया गया है आप पीडियेप में पढ़ सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि मानबल में या प्रोग्रामर इस्ट्नोग्राफर या MTS के पुष्ट पर जोइन करना चाहते हैं तो आप के लिए यह अपर्चुनिटी अच्छा है आप समंदित जीला से इस पत्र के आलोक में आप संपर कर सकते हैं आज के इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में जाय हिंद जाय भारत